पत्ता गोभी से मटर पनीर बनाने की सब्जी तो यूट्यूब पर आपने बहुत देखी होगी, लेकिन इस तरह की सब्जी आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। पहले आप इस पत्ता गोभी से बने मटर पनीर की सब्जी को पूरा देखिए। देखने के बाद अगर आपको लगे कि ये सब्जी बहुत टेस्टी बनी है तो आप मुझे एक छोटा सा सपोर्ट कर सकते हैं मेरी वीडियो को लाइक करके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो वो आप तक ज़रूर पहुँचे। आप इस सब्जी को जिस किसी को भी खिलाएंगे वो यकीन ही नहीं करेगा कि आपने इसे पत्ता गोभी से बनाया है। चलिए फिर रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक पत्ता गोभी लिया था, ये ग्राम में 600 ग्राम का है। मैंने इसमें से आधा पत्ता गोभी लिया है, ये लगभग 300 ग्राम होगा। पत्ता गोभी का जो डंठल वाला पार्ट था उसे मैंने काट कर हटा दिया है और इसे बीच से दो टुकड़ों में कर लिया है। एक कढ़ाई में एक से डेढ़ गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम कटे हुए पत्ता गोभी को रख देंगे और इसी में हम एक कटोरी मटर डाल देंगे। मटर डालने के बाद इसे हम ढक देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। ये देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। इसे हम फिर से ढक देंगे और अब हम इसे तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। पत्ता गोभी को पकते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाकर पत्ता गोभी को पलट देंगे और इसे हम फिर से ढक देंगे और तीन से चार मिनट और पकने देंगे। पत्ता गोभी को हमें ज़्यादा नहीं उबालना है, बस हमें सात से आठ मिनट तक ही पत्ता गोभी को उबालना है। पत्ता गोभी को हमने टोटल आठ मिनट उबाल लिए हैं। इसे हम एक करछी की हेल्प से एक जाली के ऊपर निकाल लेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। पत्ता गोभी को एक प्लेट के ऊपर रख देंगे और पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। मटर हमारे अभी पूरी तरह से नहीं पके हैं, इसे हम ढक देंगे और कुछ देर और उबालेंगे। मटर को मैंने कुछ देर और उबाल लिया है। अब हम चेक कर लेते हैं मटर हमारे पके हैं या नहीं। ये देखिए मटर अच्छे से पक चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और मटर को छान कर एक कटोरी में निकाल लेंगे। मटर को हम एक साइड में रख देंगे और हमने जो पत्ता गोभी को ठंडा होने के लिए रखा है वो पूरी तरह से अब ठंडा हो चुका है। इस पत्ता गोभी को हमें रफली मोटा-मोटा काट लेना है और इस पत्ता गोभी में जो नीचे डंठल वाला पार्ट आएगा उसे हम काट कर हटा देंगे। इसी तरह से दूसरे वाले पत्ता गोभी को भी काट लेंगे और इसकी भी नीचे से जो डंठल है उसे हम हटा देंगे। कटे हुए पत्ता गोभी को हम एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें हम एक चम्मच भरकर मलाई डाल देंगे। मलाई डालकर पनीर बनाएंगे तो पनीर का टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बहुत अच्छा आएगा। घर में जो हम दूध उबालते हैं और उसके ऊपर जो मलाई आती है ये वही मलाई है। ये देखिए पत्ता गोभी का बिल्कुल क्रीमी सा पेस्ट बनकर तैयार है। इसे हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे और एक से दो चुटकी हींग डाल देंगे। पनीर को सॉफ्ट और मुलायम बनाने के लिए एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर देंगे। इस बैटर को हम गाढ़ा बनाने के लिए बेसन का इस्तेमाल करेंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप बेसन लिया है। इसे हम पूरा एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। बेसन की जगह पर आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं।
मैंने पत्ता गोभी को पीसते टाइम पानी का इस्तेमाल नहीं किया था, इसीलिए मुझे बैटर को गाढ़ा करने में सिर्फ आधा कटोरी बेसन लगा है। कटोरी में जो एक से दो चम्मच बेसन बचा था उसका इस्तेमाल मैंने नहीं किया है। बैटर को हमने छः से सात मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है ताकि हमारा जो बैटर है वो फ्लफी हो जाए। बैटर को हम एक साइड में रख देंगे और मैंने यहाँ पर एक थाली ली है जिसमें एक चम्मच ऑयल डालकर थाली को पूरा ग्रीस कर लेंगे, यानी कि थाली को ऑयल से पूरा चिकना कर देंगे और इस थाली में सारा बैटर डाल देंगे। किसी चम्मच या फिर किसी कड़छी से हम इसको पूरे में फैला देंगे अच्छे से। मेरी जो ये थाली है ये बड़े साइज़ की है। अगर मैं इस पनीर के बैटर को पूरे में फैलाऊंगी तो मेरा पनीर बहुत ही ज़्यादा पतला बन जाएगा, इसीलिए मैंने थाली के आधे साइड में ही इस बैटर को फैलाया है। गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में एक गिलास पानी उबलने के लिए रख दिया है। पानी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। इसमें हम एक स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास ऐसा स्टैंड ना हो तो आप एक कटोरी को उल्टा करके भी रख सकते हैं। इसके ऊपर हम थाली रख देंगे और इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और इसे हम पूरे आठ से दस मिनट तक पकने देंगे। इस पनीर को स्टीम होते हुए पूरे दस मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। इसे चेक करने का बहुत ही आसान तरीका है। इसके ऊपर आप हाथों से टच करें। अगर ये बैटर हाथों के ऊपर चिपक के आ रहा है तो इसका मतलब है कि ये बैटर अभी कच्चा है और अगर ये आपके हाथों पर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। हम इसे एक बार चाकू से भी चेक कर लेंगे। अगर ये बैटर कच्चा होता तो ये चाकू के साथ निकल के आता। पनीर का जो बैटर है ये चाकू के ऊपर नहीं चिपका है। इसका मतलब है कि पनीर हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार है। गैस को हम बंद कर देंगे और इस थाली को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम थाली को कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। इसे हम एक चाकू की हेल्प से पनीर की शेप में काट लेंगे। आप देख सकते हैं पनीर कितनी आसानी से कट रहा है। इसे पनीर की शेप में काटते समय एक बात का खास ध्यान रखें कि जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए उसके बाद ही काटें। अगर आप इसे गर्म में काटेंगे तो ये इतना परफेक्टली नहीं कटेगा। मैं आपको इसके पीसेस निकाल कर दिखाती हूँ कि ये कितने आसानी से निकल रहे हैं। और ये देखिए ये कितना सॉफ्ट है और ये बिल्कुल भी थाली में चिपकेंगे नहीं। आप अगर इसे हाथों से भी निकालेंगे तो ये निकल जाएंगे। आप इस तरह से एक एक करके निकालते जाइए और एक प्लेट पर रख लीजिए। गैस के ऊपर एक पैन रखेंगे। पैन में दो चम्मच ऑयल डाल देंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे और इसमें हम तैयार किए हुए पनीर को एक एक करके रखते जाएंगे। इस पनीर को हम बहुत ही हल्का सा फ्राई करेंगे। ये देखिए तीन से चार मिनट में ये हल्के से फ्राई हो गए हैं। गैस को बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई में हमने थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ पर हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। आधा चम्मच जीरा, चार लौंग, दो हरी इलायची, दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े। इन सारे खड़े मसाले को हम कढ़ाई में डाल देंगे। जैसे ही ये खड़े मसाले क्रैकल हो जाएंगे इसमें हम दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज को हम हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक भून लेंगे।
यानी कि प्याज को हमें पूरा ब्राउन नहीं करना है। जब प्याज को एक से दो मिनट पकाएंगे तो प्याज इस तरह से हो जाएंगे। इस टाइम पर हम दो चम्मच भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। मैंने यहाँ पर कुटा हुआ अदरक और लहसुन लिया है। अगर आपके पास अदरक और लहसुन का पेस्ट हो तो आप उसे भी डाल सकते हैं या फिर अदरक और लहसुन को कूट कर भी डाल सकते हैं। अब हम अदरक, लहसुन और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। मैंने यहाँ पर दो टमाटर को कद्दूकस करके लिया है, इसे भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर देंगे और इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से भुनेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। प्याज, टमाटर सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी है। इसमें आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर ऊपर दिख रहा है। इसमें हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उतना ही डालें। एक चम्मच और आधे चम्मच से थोड़ा सा कम धनिया पाउडर डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और मसालों को भी कुछ देर भून लेंगे। मसालों को हमने लगभग एक मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच भरकर मलाई डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे। मलाई को तब तक भुनेंगे जब तक कि मसाले में मलाई अच्छे से मिक्स ना हो जाए। ये देखिए मलाई और मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें उबले हुए मटर डाल देंगे। मटर को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढककर लो फ्लेम पर दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं। इसे हम एक बार मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैं ग्रेवी को थोड़ा सा गाढ़ा रखूंगी क्योंकि मैं इसे रोटी के साथ बना रही हूँ। मैंने इसमें टोटल एक गिलास पानी डाला है। आप अपने ज़रूरत के अनुसार ग्रेवी को पतला या फिर गाढ़ा कर सकते हैं। इसे अब हम ढक देंगे और इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं सब्जी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला डाल देंगे। आधा चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे। अगर आप किचन किंग मसाला नहीं डाल रहे हैं तो आधा चम्मच गरम मसाला भरकर डालें। मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच कसूरी मेथी ली थी, जिसे मैंने तवे के ऊपर हल्का सा भून लिया है। इसके बाद कसूरी मेथी को हाथों से मसलकर सब्जी में डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को सब्जी में मिक्स कर देंगे। हमने जो पनीर बनाकर रखा है उसे भी डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढककर दो मिनट तक पकने देंगे। गैस की फ्लेम को हम लो पर ही रखेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाकर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और मिक्स करेंगे। ये देखिए पत्ता गोभी से मटर पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। इसे खाकर आपको कोई बता ही नहीं पाएगा कि इसे आपने पत्ता गोभी से बनाया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रेसिपी को शेयर करें और मेरे चैनल Shyam Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ।